Dear friends, today the Lord has given you a wonderful promise प्रिये मित्रों, आज परमिश और आपको एक बेतरीन प्रतिग्या वचन दिये हैं उभजन सहीता 35 उसका 27 में पाया जाता है यहां दाउत कहते हैं, जो मेरे धरम से रसन रहते हैं, वे जैजय कर और आनद करें और निरंतर कहते रहें, यहवा की बड़ाई हो जो अपने दास के कुशल से प्रसन होता है और एक वचन में ऐसा कहते हैं, परमेश और आपने दास की कुशलता से प्रसन होते हैं जी हां, जब दाउत जंगल से गुजर रह थे, उनके हाथ में कुछ भी नहीं था, क्योंकि उनका पुत्र उनको सिहासन से खदर दिया था क्योंकि दाउत का पुत्र अप्शलम उनसे उनका राज छिल लिया था, इसलिए दाउत को जंगल की और से गुजरना परा, उनके पैर में चपल भी नहीं था लेकिन परमेशव दाउत को ऐसे ही नहीं छोड दिये थे, परमेशव उनको छोड़े भी नहीं थे, त्यागे भी नहीं थे दाउत के हर एक दुख के दिन परमेशव ने उनको बहुती आनन्द मैं किये थे परमेशव ने उनको राजा बनाया और वो इस्राइल के सारे गोत्रों पे राज किये थे इस्राइल के सारे जन्जातियों ने उनके पास आकर कहा, हम आपके हड़ी और आपके मानस हैं जिहां आपके हर एक दुख के दिन के बदले परमेशव आपको एक राजा और एक रानी के समान बनाये रखेंगे परमेशव आपके कुशलता से प्रसन्द होते हैं जितने दिन तु हमें दुख देता आया और जितने वर्ष हम क्लेश भोगते आये हैं उतने ही वर्ष हमें आनन दें साथ आप भी यही प्रार्थना कर रहे हैं परमेशव आपके जीवन की हर एक नुकसान की भरपाई करेंगे और वो आपको हर्षित करेंगे जैसे भजन सहीता 34 एक और दो में लिखा हुआ है जब दाउद अपने सिहासन में बैठे थे वो बहुत हर्षित थे और परमेश्वर की महिमा किये थे उनने ऐसा कहा मैं हर समय यहवा को धन्य कहा करूंगा उसकी स्थूती निरंतर मेरे मुख से होती रहीगी मैं यहवा पर घमंट करूंगा नमर लोग यह सुनकर आननदित होंगे पिता अपने बच्चों को भी इसी तरह से आशिश दे उनको महान उचाई तक लेके चले विशिस रूप से जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ पिता उनके केरियर को आशिश दे एक महान उचाई में उनको अब लेके चले उनने एक बेहतरीन भविश्य प्रदान करें जो अपने जीवान में एक जीवान साथी का इंतजार कर रहे हैं उनको सही जीवान साथी हब दें पिता जो लोग पदन्यती के लिए प्रार्थना कर रहे हैं उनको पदन्यती दे और उनका आदर करें और लोग उनसे कहें सचमुच आपको परमिश्व ने आशिश दिया है परमिश्व सचमुच उनके कुशलता से प्रशन होते हैं उनको आशिश दे प्रभू उनके मन की सारी मुराद को पुरी करें येश्व के नाम से मित्रो परमिश्व आपको आशिश दें